दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के बारे में, जहां पर आज के दिन हमें कुछ बड़ी अनाउंसमेंट देखने को मिल रही है और इन अनाउंसमेंट की डिक्लेयर होने के बाद में कल की ट्रेडिंग सेशन में आपको इन शेयर के ऊपर कुछ बड़े मूवमेंट देखने को मिल सकते हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों, सबसे पहले उस शेयर के बारे में बात कर लेते हैं जहां पर आज के दिन हमें बोर्ड मीटिंग कंडक्ट होते हुए देखने को मिलने वाली थी और इस बोर्ड मीटिंग के अंदर कंपनी बोनस और DIVIDEND अनाउंस करने वाली थी। तो मैं यहां पर बात कर रहा हूं हिंदुजा ग्लोबल सॉल्यूशंस लिमिटेड के बारे में, जहां पर आज के दिन आपको इस शेयर के अंदर मामूली से करेक्शंस देखने को मिल रहे हैं। लेकिन अगर आप कंपनी की कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट में देखेंगे तो रिसेंटली आज ही के दिन कंपनी ने बोनस और DIVIDEND को लेकर ऑफिशियल अनाउंसमेंट यहां पर डिक्लेयर कर दी है। आप देख सकते हैं हिंदुजा ग्लोबल की मैंने आपके सामने ऑफिशियल प्रेस रिलीज भी ओपन कर ली है, जो कंपनी के यहां पर बोर्ड मीटिंग के आउटकम्स निकल कर आए हैं, जिसमें सबसे पहले पॉइंट में तो कंपनी ने DIVIDEND को लेकर अनाउंसमेंट डिक्लेयर करी है। हाँ दोस्तों, कंपनी ने यानी कि हिंदुजा ग्लोबल लिमिटेड ने अपने शेयर होल्डर्स के लिए डेढ़ सौ रुपये पर शेयर्स का यहाँ पर इंटरिम DIVIDEND डिक्लेयर किया है, जिसकी एक्स डेट की अगर बात करी जाए यानी कि रिकॉर्ड डेट की बात करी जाए तो 18 जनवरी 2022 कंपनी के डेढ़ सौ रुपये पर शेयर्स के DIVIDEND की रिकॉर्ड डेट यहां पर फिक्स करी गई है। तो यदि आप 18 जनवरी 2022 तक इस शेयर के अंदर Investment करके रखते हैं तब जाकर आप यहां पर डेढ़ सौ रुपये पर शेयर के DIVIDEND के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में, जहां पर कंपनी ने अपनी ऑथोराइज शेयर कैपिटल को इंक्रीज किया है और साथ ही साथ यहां पर थर्ड पॉइंट को आप देखेंगे तो कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स के लिए बोनस शेयर यहां पर इशू किए हैं। ये बोनस वन इस टू वन के रेशो में देखने को मिलने वाला है, यानी कि अगर आपके पास हिंदुजा ग्लोबल लिमिटेड के लगभग 1000 शेयर हैं तो 1000 शेयर्स के बदले कंपनी आपको 1000 शेयर बोनस के रूप में देने जा रही है। बोनस की रिकॉर्ड डेट क्या है, जैसे ही यहां पर अनाउंस हो जाएगी आपको हमारे Telegram Channel और हमारे यूट्यूब Channel से अपडेट कर दी जाएगी। बात करें कि क्या आपको हिंदुजा ग्लोबल के अंदर Investment करना चाहिए, तो जी हाँ दोस्तों, यदि आप इस शेयर के अंदर Investment करना चाहते हैं तो डेफिनेटली मन बना सकते हैं, क्योंकि अगर हम कंपनी के फाइनेंशियल नंबर्स भी देखें तो जहां रेवेन्यू के अंदर 18% की और नेट प्रॉफिट के अंदर 67% तक की शानदार ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। दोस्तों बात कर लेते हैं अनदर शेयर के बारे में जिसका नाम है RELIANCE इंडस्ट्रीज लिमिटेड, जहां पर आज के दिन हमें RELIANCE इंडस्ट्री के अंदर 2% तक के करेक्शंस देखने को मिल रहे हैं। लेकिन RELIANCE इंडस्ट्री के अंदर जो न्यूज निकल कर आई है वो बहुत ही शानदार है। जी हाँ दोस्तों, टाटा ग्रुप, टाटा ग्रुप जिस कंपनी को खरीदने वाला था, जिस कंपनी को एक्वायर करने वाला था, उसको RELIANCE ग्रुप ने खरीद लिया है। आज के दिन की सबसे बड़ी अपडेट हमें ये देखने को मिल रही है। कंप्लीट न्यूज भी आप देख सकते हैं, RELIANCE Retail Limited to acquire 25.8% stake in Dunzo for 200 million US dollar.
लगभग 200 मिलियन यूएस डॉलर में रिलायंस इंडस्ट्री ने यहाँ पर यानी कि अराउंड चौदह करोड़ रुपए में डुंजो के शेयर्स को यहाँ पर अक्वायर कर लिया है। डुंजो क्या है? तो Dunzo is a market of quick delivery का प्लेटफॉर्म है, जिसे पहले टाटा ग्रुप एक्वायर करने वाली थी, लेकिन टाटा ग्रुप के एक्वायर नहीं करने पर यहाँ पर रिलायंस रिटेल ने इसे एक्वायर कर लिया है। लगभग 25.8 परसेंट स्टेक यहाँ पर रिलायंस रिटेल की तरफ से डुंजो का एक्वायर कर लिया गया है और इससे कंपनी को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट भी मिलने वाला है। साथ ही साथ आज के दिन हमें एक और बड़ी अपडेट देखने को मिल रही है। रिलायंस ने अपने फॉरेन करेंसी बॉन्ड्स के थ्रू लगभग चार बिलियन यूएस डॉलर की फंड रेजिंग यहां पर करी है। आप देख सकते हैं complete news, Reliance raises four billion US dollar in US dollar bonds, the largest such issue by an Indian corporate. जी हाँ दोस्तों, अभी तक की काफ़ी बड़ी अपडेट हमें ये देखने को मिल रही है। और अगर आपने भी रिलायंस इंडस्ट्री के अंदर Investment कर रखा है या फिर आप Investment करने का मन बना रहे हैं, तो यदि शेयर मार्केट गिरता भी है, क्रैश भी होता है, और अगर आपको गिरावट में रिलायंस इंडस्ट्री का शेयर मिलता है तो यहाँ पर आप बाय ऑन डिप करते हुए चल सकते हैं। कंपनी फंडामेंटली तो स्ट्रांग है ही, लेकिन ऑल ओवर इंडिया के अंदर नंबर वन कंपनी हमें ये देखने को मिलती है। और जिस प्रकार से कंपनी की फ्यूचर ग्रोथ है, डेफिनेटली ये शेयर्स आपको पाँच हज़ार रुपये तक भी जाते हुए देखने को मिल सकता है। दोस्तों बात कर लेते हैं अनदर शेयर के बारे में जिसका नाम है TATA POWER, ORIENT GREEN और ADANI GREEN के बारे में। आ, कल के दिन इन तीनों शेयर्स के ऊपर आपको सबसे ज़्यादा फोकस रखना है, क्योंकि यहाँ पर जो न्यूज़ निकल कर आ रही है वो इन तीनों ही कंपनियों के लिए बहुत ज़्यादा खास है, क्योंकि ये तीनों ही कंपनियां जिस सेक्टर से बिलोंग करती है उस सेक्टर में आज के दिन हमें बहुत बड़ी न्यूज़ देखने को मिल रही है। जिसमें सबसे पहले अगर TATA POWER की बात करें, जहां पर आज के दिन हमें इस शेयर के अंदर ढाई परसेंट तक की शानदार तेजी देखने को मिल रही है। और अगर आप पिछले एक साल के रिटर्न परफॉर्मेंस भी देखेंगे तो लगभग 180 परसेंट तक के शानदार रिटर्न्स TATA POWER ने अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। वहीं अगर TATA POWER के फाइनेंशियल नंबर्स की भी बात करें तो कंपनी फाइनेंशियली भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हमें देखने को मिलती है। बात करें कि यहाँ पर TATA POWER, ORIENT GREEN और ADANI GREEN को लेकर क्या बड़ी अपडेट निकल कर आई है। जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर के फेज टू को लेकर जो हमारे कैबिनेट की तरफ से अप्रूवल मिल चुका है, जिससे लगभग बारह हज़ार करोड़ रुपए का Investment हमें ग्रीन एनर्जी की रिलेटेड कंपनियों के अंदर आते हुए देखने वाले हैं। उसमें हमें TATA POWER, ADANI GREEN और साथ ही साथ यहाँ पर ORIENT GREEN को भी इसका बेनिफिट मिलते हुए देखने को मिलने वाला है। ORIENT GREEN की बात करें, जहां पर आज के दिन हमें इस शेयर के अंदर पाँच परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिल रहा है। वहीं पिछले एक साल में इस पेनी शेयर्स ने भी बहुत ही शानदार रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। लगभग 612 परसेंट तक के शानदार रिटर्न्स हमें यहाँ पर ORIENT GREEN के अंदर भी देखने को मिल रहे हैं। साथ ही साथ अगर आप ORIENT GREEN के ऊपर कंप्लीट एनालिसिस वीडियो चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। हालांकि कल के दिन हमें ORIENT GREEN के अंदर एक बड़ी डील्स भी देखने को मिली थी, जहां पर एक्सिस बैंक ने ORIENT GREEN के लगभग 38 लाख शेयर सेल किए थे, जिसकी वर्थ अगर की बात करी जाए तो लगभग तेरह लाख छिया, तेरह करोड़ छियालीस लाख रुपए उनकी वर्थ यहां पर देखने को मिलती है। तो आपको इस डील से बिल्कुल भी पैनिक नहीं लेना है, क्योंकि कंपनी की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिल रही है। ORIENT GREEN काफ़ी शानदार रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को कंटिन्यूसली बनाकर दे रहा है। यदि आप इस पेनी शेयर्स के अंदर Investment करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप यहां पर Investment करने का मन बना सकते हैं। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अनदर शेयर के बारे में, जहां पर आपको कल के दिन तेजी देखने को मिल सकती है, जिसका नाम है ADANI GREEN, जहां पर एक से सवा परसेंट तक की शानदार तेजी हमें देखने को मिल रही है। और ADANI GREEN भी अडानी ग्रुप की एक काफ़ी शानदार कंपनी है, जिसके अंदर काफ़ी शानदार सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट में हमें रिकवरी देखने को मिल चुकी है। और सबसे बड़ी वजह यहाँ पर, जैसा कि मैंने आपको बताया कि कैबिनेट की तरफ से जो ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर के फेज टू को यहाँ पर अप्रूवल मिल चुका है, जिससे लगभग बारह हज़ार करोड़ रुपए का Investment इन ग्रीन एनर्जी से रिलेटेड कंपनियों के अंदर हमें आते हुए देखने को मिलने वाला है। तो उसका सबसे बड़ा बेनिफिट यहाँ पर ADANI GREEN, TATA POWER और ORIENT GREEN के साथ साथ सुजलॉन को भी देखने को मिलने वाला है। तो इन शेयर्स के ऊपर आपको सबसे ज़्यादा फोकस रखना है। वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं अनदर शेयर के बारे में, जिसका नाम है Trident लिमिटेड, जहां पर आज के दिन हमें इस शेयर के अंदर कोई बड़े मूवमेंट तो देखने को नहीं मिल रहे हैं, लेकिन आप अगर इसका चार्ट पैटर्न देखेंगे, जहां फर्स्ट सेशन में हमें इस शेयर के अंदर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही थी, वहीं सेकंड सेशन में इस शेयर के अंदर हमें काफ़ी अच्छी रिकवरी देखने को मिल जाती है। इस रिकवरी के पीछे एक बड़ी अपडेट यहाँ पर निकल कर आई है। सबसे पहले अपडेट मैं आपके साथ शेयर करूं तो आप देख सकते हैं 6 जनवरी 2022 आज ही के दिन की अपडेट है, जिसमें Trident लिमिटेड ने जो अपने कमर्शियल पेपर के थ्रू जो लगभग 50 करोड़ रुपए की फंड रेजिंग से रिलेटेड यहां पर अपडेट शेयर करी थी, उसको लेकर यहां पर एक सर्टिफिकेट यहां पर इशू किया है, जिसमें वो बता रहे हैं कि वो जो कमर्शियल पेपर को यूटिलाइज कर रहे हैं उसको लेकर यहां पर अपडेट शेयर करी गई है। वहीं जो न्यूज़ आज के दिन हमें देखने को मिल रही है, कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर वापस रिकवरी यहां पर आते हुए हमें टेक्सटाइल ग्रुप के कारण ही देखने को मिली है, क्योंकि जिस कारण से हमें कॉटन के अंदर प्राइसेस इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रहे हैं, एक पॉजिटिव इंपैक्ट हमें Trident लिमिटेड के अंदर भी देखने को मिल सकता है। अगले तीन दिन Trident लिमिटेड के शेयर होल्डर्स के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें Trident के मंथली सेल्स के नंबर अगले तीन दिन में देखने को मिलने वाले हैं और साथ ही साथ कंपनी अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट की भी डेट यहाँ पर अनाउंस करने वाली है, जिसके साथ में आपको dividend जैसी बड़ी अपडेट भी देखने को मिल सकती है। तो यदि आपने Trident के अंदर Investment कर रखा है तो लॉन्ग टर्म पर्पज से यहाँ पर आप अपने Investment को होल्ड करके रख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप फ्रेश पोजीशंस बनाना चाहते हैं तो करंट प्राइस पर आप इस शेयर के अंदर फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।